अपसे पहले जानते हैं कि किस प्रकार से छोटे-छोटे घरेलू नुस्खों से हम नौ ग्रहों को मजबूत कर सकते हैं। देखिए हर ग्रह की मानव जीवन में एक भूमिका होती है। जब कोई ग्रह कमजोर होता है तो व्यक्ति के जीवन में उससे संबंदित समस्या आ जाती है। ग्रहों को मजबूत करके हम उस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं और इसके लिए हमें अपने जीवन-चरिया पर अपने खान-पान पर और स्वभाव पर ध्यान देना होगा और इसमें बदलाव करना होगा। इन बदलावों से बहुत जल्दी हम अपने ग्रहों को मजबूत कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं सूर्य को कैसे मजबूत करें रोज सवेरे सूर्य की रोशनी में कुछ देर जरूर बैठिये जब तक सूरज की रोशनी रहती है यानि सुर्यास तो होने के पहले तक भोजन कर लीजिए उसके बाद मत करिए और तांबे के बरतन से पानी पीजिए लकडी के फरनीचर का प्रियोग करिए आपको लाप होगा कि चंद्रमा को कैसे मजबूत करें रात में ठंडी चीजे खाना बंद कर दें भोजन हमेशा ताजा खाएं रसदार फल और सलाद जरूर खाएं अलाकि इस समय सलाद मत खाईएगा पानी की बरबादी बिलकुल न करें और अपनी माता के हाथों से कुछ न कुछ खाने का प्रियास करें चंद्रमा आपका मजबूत होगा मंगल को कैसे मजबूत करें जमीन पर या लो फलोर की पलंग पे सोने की कोशिश करें सब्ता हमें एक दिन खास्तोर से मंगल वार के दिन नमक ना खाएं, बुड और दलिये का सेवन करें, आपका मंगल बेहतर होगा. बुद्ध को मजबूत करने के लिए क्या करें? भोजन में हरी सबजियों का प्रियोग जरूर करें, सौंदर ये प्रसाधन कॉस्मेटिक्स का प्रियोग कम से कम करें, और किसी न किसी तरह का संगीत सुनने की आदट डालें, स्नान का और साफ सफाई का विशेश ध्यान रखे ब्रिहस्पती को कैसे मजबूत करें? भोजन में हल्दी का प्रियोग जरूर करें, सात्विक भोजन ग्रहन करें, बाल छोटे रखें और नियमित रूप से अपने माथे पर तिलक लगाएं, ब्रिहस्पती प्रबल हो जाएगा शुक्र को मजबूत कैसे करें? स्नान करने के बाद सुगंध जरूर लगाएं, साप सुत्रे और सुन्दर रंग के वस्त्र धारन करें, दोपहर के भोजन में दही जरूर खाएं, बाल और दाढ़ी मूच बिखरे हुए ना रखें शनी को कैसे मजबूत किया जाएं? भोजन में और मालिश के लिए सरसों के तेल का प्रियोग करें, जादा से जादा प्रकाश का लाइट का प्रियोग करें, घर को खुब प्रकाशित रखें, बाल और डाढ़ी अगर आप चाहें, तो थोड़ी बड़ी रखें, लेकिन सही तरीके से रखें, और स्टील के बरतनों का प्रियोग करें, तो आपको लाब होगा। तो आपके लिए बेहतर हो काम।